दुर्वासा ऋषि कौन थे और उनका जन्म कैसे हुआ था? हिंदू पुराणों के अनुसार दुर्वासा ऋषि एक महान ऋषि हुआ करते थे। दुर्वासा ऋषि को युगों युगों तक याद किया गया है। ये महान ऋषि ने सतयुग, द्वापर और त्रेता युग में भी मानव जाति को ज्ञान की शिक्षा दी है। दुर्वासा ऋषि भगवान शिव जी का अवतार माना जाता है। वे खुद भी भगवान शिव के बहुत बड़े भक्त थे। दुर्वासा ऋषि को अत्यधिक क्रोध के लिए जाना जाता है। दुर्वासा ऋषि भगवान शिव के अवतार थे, लेकिन उनसे बिल्कुल अलग थे। भगवान शिव को मनाना जितना आसान था, दुर्वासा ऋषि को मनाना, प्रसन्न करना उतना ही मुश्किल काम था। लेकिन दोनों का क्रोध एक समान था। दुर्वासा ऋषि का क्रोध इतना तेज था जो कई बार उनके लिए भी घातक हो गया जाता था। क्रोध के चलते दुर्वासा ऋषि किसी को भी दंड श्राप दे दिया करते थे। उनके क्रोध से राजा, देवी देवता, दैत्य, असुर कोई भी अछूता नहीं था। दुर्वासा ऋषि के जन्म से जुड़ी कई सारी कथाएँ प्रचलित है। पौराणिक कथाओं के अनुसार उनके पिता अत्रि और माता अनुसुईया थी। ऐसा कहा जाता है कि एक बार ब्रह्मा जी और भगवान शिव के बीच झगड़ा हो जाता है। इस झगड़े में भगवान शिव अत्यंत क्रोध में आ जाते हैं। उनके क्रोध के डर से सभी देवी देवता इधर उधर छिप जाते हैं। इस बात से परेशान माता पार्वती भगवान शिव से कहती हैं, उनके इस क्रोध के कारण अब उनका साथ में रहना मुश्किल हो गया है। भगवान शिव को अपनी गलती का एहसास होता है और वे तय करते हैं कि वे अपने क्रोध को ऋषि अत्रि की पत्नी अनुसुईया के अंदर संचित कर देंगे। देवी अनुसुईया के अंदर भगवान शिव के इस भाग से एक बच्चे का जन्म होता है, जिसका नाम दुर्वासा ऋषि रखा जाता है। भगवान शिव के क्रोध से जन्मे दुर्वासा ऋषि का स्वभाव उन्हीं की तरह बहुत गुस्से वाला था। एक अन्य कथा के अनुसार ऋषि अत्रि और उनकी पत्नी अनुसुईया को कोई संतान नहीं थी। तब ब्रह्मा जी के कहने पर संतान प्राप्ति के लिए वे दोनों ऋषिकुल पर्वत पर त्रिदेव की कड़ी तपस्या करते हैं। उनकी तपस्या से खुश होकर त्रिदेव उन्हें वरदान देते हैं कि वे उनके पुत्र के रूप में उन्हें प्राप्त होंगे। फिर ब्रह्मा जी के रूप में सोम, विष्णु जी के रूप में दत्त और शिव जी के रूप में दुर्वासा ऋषि होते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और ऐसे ही वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।